हेलो दोस्तों, IAS PCS classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे eduteria BIHARSPECIAL का PRACTICE SET 3, जो कि Bpsc 68th के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है, जैसे कि हम लोग PRACTICE SET 1 और PRACTICE SET 2 किए हैं, उसमें से लगभग 2 से 3 क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली Bpsc 67 में पूछा गया है, इसलिए इसे बिल्कुल भी मिस ना करें।
चलिए अब शुरू करते हैं PRACTICE SET 3। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड विभाजन से पूर्व बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा की सीटें, सीटों की संख्या क्रमशः कितनी थी? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 का सही आंसर क्या है? तो ऑप्शन नंबर सी, 54 जो था वो लोकसभा का सीट था और 22 जो था वो राज्यसभा का सीट था। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, बिहार में अब तक कुल कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो 2 का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, 8 बार। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल उसके पद से बर्खास्त कर सकता है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल को उसके पद से बर्खास्त कर सकता है? बताइए कौन कर सकता है? तो राज्यपाल को कर सकते हैं ऑप्शन ए, राष्ट्रपति। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता निम्नलिखित में से कौन करता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, मुख्यमंत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में महाधिवक्ता का वर्णन किया गया है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, अनुच्छेद 165। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय निम्न में से कौन करता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, विधानसभा अध्यक्ष। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन बिहार के मुख्यमंत्री पद पर सबसे कम समय तक रहे हैं? बताइए कौन होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सतीश प्रसाद सिंह। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए विकल्पों में सबसे कम जिला वाला प्रमंडल कौन सा है? बताइए। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है, भागलपुर। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी राज्य का वैधानिक प्रधान कौन होता है? देखिए पिछले हम लोग PRACTICE SET में हम लोग देखे थे कि रियल जो हेड होता है वो कौन होता है, तो वो हम लोग देख रहे थे मुख्यमंत्री। यहाँ वैधानिक पूछा, मीन्स कॉन्स्टिट्यूशनल हेड कौन है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड जो होते हैं वो राज्य के राज्यपाल होते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बिहार में लोकसभा हेतु कितने अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटें हैं? ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी छः। हम लोग देखे थे पिछले सेट में भी कि वहाँ पूछा गया था आपको विधान परिषद और विधानसभा के बारे में, तो हम लोग बताए थे कि विधानसभा में अड़तीस एससी के लिए और दो एसटी के लिए होता है, ठीक है। Total two forty three seats होते हैं, जिसमें फोर्टी जो होते हैं वो रिजर्व होते हैं, total two forty sorry two hundred three जो होते हैं वो अनरिजर्व होते हैं। उसी तरह यहाँ लोकसभा में पूछा गया कि अनुसूचित जाति के लिए कितने आरक्षित होते हैं, तो ऑप्शन क्या हो गया? सी छः होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। उर्दू भाषा को दूसरी राजभाषा के रूप में मान्यता देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए बिहार, ठीक है। और कौन कौन का है? हिंदी और उर्दू, ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जिला परिषद अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी जिला दंडाधिकारी को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि बिहार का कौन सा जिला नेपाल तथा पश्चिम बंगाल दोनों से सीमा साझा करता है? बताइए। इसीलिए हर सेट में आपको मैप का क्वेश्चन आएगा ही, और सेट के अलावा मेन रियल एग्जाम में भी मैप का क्वेश्चन हर एग्जाम में एक से दो मैप का क्वेश्चन रहता है, इसलिए मैप पे पकड़ बहुत ही ज़रूरी है। तो इसका सही आंसर बताइए कौन होगा? तो इसका सही आंसर होगा आपका question sorry option A Kishanganj, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे जब मैप इसे बिहार का, तो यहाँ पे किशनगंज हो गया, यहाँ अररिया हो गया, नीचे में पूर्णिया हो गया, फिर कटिहार हो गया, फिर भागलपुर हो गया, ठीक है। इधर आपका वेस्ट चंपारण हो गया, फिर ईस्ट चंपारण हो गया, ठीक है। इस तरह से आप सारे बॉर्डरिंग इस अथी डिस्ट्रिक्ट को देख सकते हैं, ठीक है। इधर आपका कैमूर हो गया, फिर रोहतास हो गया, फिर गया हो गया। दूसरा देखते हैं कि किस भारतीय राज्य के साथ नेपाल सबसे लंबी सीमा साझा करता है। पिछले में देखे कि नेपाल के साथ, नेपाल और पश्चिम बंगाल के साथ कौन सा डिस्ट्रिक्ट का की बॉर्डर मिलता है, और यहाँ देखते हैं सबसे लंबी सीमा किस राज्य के साथ नेपाल से मिलता है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी बिहार से, ठीक है। अगला देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन बिहार का सर्वोच्च पर्वत चोटी है। ये भी आपको पिछ-, पिछले ही सेट में बताया गया है कि शिवालिक के तरफ जो है सोमेश्वर पहाड़ी जो है वो बिहार का सर्वोच्च चोटी है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सोमेश्वर श्रेणी। चलिए आगे देखते हैं इसका बिहार में सबसे अधिक वर्षा किस जिले में होती है बताइए। तो इसका भी है, जैसे बिहार इस तरह से है तो जो भी south west monsoon Bay of Bengal branch से आता है तो हमेशा बिहार में बारिश की क्रमता जो है इस तरह से घटते जाती है। यहाँ सबसे ज़्यादा मान लीजिए सौ हो रहा है तो यहाँ नब्बे होगा, यहाँ अस्सी होगा, यहाँ साठ सत्तर होगा, यहाँ साठ होगा, इस तरह से ऐसे घटते जाता है। तो हमेशा बारिश जो होगा यहाँ होगा, तो क्योंकि यहाँ पे माउंटेन्स है तो यहाँ से ऐसे जो आते हैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश कराते हैं जो कि किशनगंज है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ऑप्शन क्या होगा इसका सही? सी किशनगंज। चलिए अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कि बिहार में आपदा प्रबंधन हेतु Sendai framework, Sendai, Sendai framework जो होता है को लागू कब लागू किया गया? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 2015 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिहार का कौन सा जिला जूट उत्पादन में अग्रणी है? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी पूर्णिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गंगा के दक्षिणी भाग के मैदानों में कौन सी मिट्टी प्रमुख रूप से पाई जाती है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कैवाल मिट्टी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कर्मनाशा नदी बिहार के किस स्थान पर गंगा नदी से मिलती है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो कर्मनाशा जो है वो आपको छोटा नागपुर प्लेट्यू से, ये सॉरी रोहतास, रोहतास प्लेट्यू से निकलती है और ये आपको गंगा में बक्सर चौसा के पास मिल जाती है। ठीक है, चलिए तो इसका सही आंसर, और ये कर्मनाशा नदी जो है ये बिहार और यूपी का बॉर्डर भी बनाती है। चलिए तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौसा के निकट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कांवड़ झील बिहार के किस जिले में स्थित है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बेगूसराय। कांवड़ झील जो है वो बिहार का ओनली एकमात्र, ठीक है, रामसर साइट है। और ये जो है कांवर लेक जो है ये एशिया का, एशिया का सबसे बड़ा ऑक्सबो लेक है। क्या है? ऑक्सबो लेक। ऑक्सबो लेक किसको कहते हैं? तो इस तरह से, इस तरह से नदी जो बहती है इस मिएंडरिंग में, ठीक है, इस तरह से, तो यहाँ से ये कट जाता है, यहाँ से नदी जो है इस तरह से ऐसे बहने लगती है, तो ये जो है पूरी तरह से कट जाता है, तो ये अलग हो जाता है, इसी को ऑक्सबो का लेक कहते हैं। और कांवर झील जो है ये ऑक्सबो लेक है जो कि एशिया का सबसे बड़ा है। और ये क्वेश्चन सिक्सटी सेवेंथ BPSC में डायरेक्ट पूछा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि राजपुर नहर परियोजना किस नदी पर स्थित है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोसी पे। चलिए आगे बढ़ते हैं, 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि बिहार का सबसे छोटा जिला कौन सा है? जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा बताइए कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शेखपुरा।
और सबसे ज़्यादा कौन है? तो पटना, ठीक है, सबसे ज़्यादा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं कि बिहार के किस जिले का महिला साक्षरता दर सबसे कम है, बताइए क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सहरसा, ठीक है। इसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर ध्यान देखते हैं, ध्यान देते हैं। इसमें क्या हो जाएगा, सबसे पहले बिहार का, बिहार का मेल और फीमेल ओवरऑल लिटरेसी बिहार का कितना है, तो 61, ठीक है, पॉइंट एट परसेंट, ठीक है, ये बिहार का ओवरऑल लिटरेसी है। और इससे पाँच दस परसेंट कम fifty one point five percent और इससे दस परसेंट ज़्यादा माइनस टेन परसेंट और इसका प्लस टेन परसेंट, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपको seventy one point two percent, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग कि कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हरसिंह देव। चलिए आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस पाल शासक की राजधानी मुंगेर बिहार थी, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी देवपाल। आगे बढ़ते हैं, दरभंगा में एक दुर्ग एवं जामा मस्जिद का निर्माण करवाने वाला सुल्तान था, कौन था भाई बताइए? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक। चलिए आगे बढ़ते हैं कि शेरशाह ने मुगलों के विरुद्ध संघर्ष में किससे सहायता प्राप्त की थी, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चेरो शासकों से। चलिए अगला देखते हैं कि सिकंदर लोदी ने हुसैन शाह सरकी को पराजित कर किसे बिहार का प्रभारी नियुक्त किया, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? सिकंदर लोदी ने हुसैन शाह शर्की को पराजित कर किससे बिहार का प्रभारी नियुक्त किया, बताइए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दरिया खां नुहानी। चलिए आगे देखते हैं, चौसा के युद्ध में शेरशाह ने हुमायूं को कब पराजित किया था, बताइए कि चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो चौसा का युद्ध हुआ था 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस को, 26 जून 1539 को। चलिए अगला देखते हैं कि शेरशाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला था, कहाँ था भाई शेरशाह का प्रशासनिक प्रयोगशाला, बताइए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सासाराम, और सासाराम में ही शेरशाह का मकबरा भी है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, शेरशाह ने अपने शासनकाल में पटना में एक दुर्ग का निर्माण कराया तथा पुनः इस नगर को राजधानी के रूप में विकसित किया गया। इसकी चर्चा है किस बुक में इसकी चर्चा है बताइए? तो तैंतीस का क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन बी तारीख ए दाऊदी।
ठीक है, अगला देखते हैं, अकबर ने 1580 में बिहार में किसे गवर्नर या सूबेदार नियुक्त किया? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? अकबर ने 1580 में किसे गवर्नर या सूबेदार बिहार का नियुक्त किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी खान ए खानम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस मुगल शासक के समय में बिहार में सर्वाधिक विद्रोह हुआ? बताइए किस मुगल शासक के समय बिहार में सर्वाधिक विद्रोह हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अकबर। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, सिख धर्म के प्रवर्तक गुरु नानक देव ने निम्न में बिहार में किस क्षेत्र का भ्रमण किया था? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ई। क्यों? क्योंकि वो पटना, भागलपुर, मुंगेर और राजगीर सारी जगह वो भ्रमण किए थे। ठीक है, इसलिए इसका ऑप्शन ई हो जाएगा सही उत्तर। ठीक है, आगे देखते हैं, मुगल शासक फारूक सियार ने अंग्रेजों को बिहार एवं बंगाल में व्यापार करने के लिए किस वर्ष स्वतंत्रता प्रदान की? बताइए। सैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1717 में। चलिए आगे बढ़ते हैं, किस मुगल शासक के शासनकाल में अंग्रेजों ने पटना में अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शाहजहां में। ठीक है, अंग्रेजों, दूसरा देखते हैं, अंग्रेजों की पटना फैक्ट्री का प्रधान जॉब चरनॉक कब बना? बताइए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी नाइन का बी सोलह सौ चौंसठ में। अगला देखते हैं, बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री कौन था? बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रॉल्फ फिच। देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार में होम रूल लीग की स्थापना कब किया गया? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 16 दिसंबर 1916। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? बताइए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सत्ताईसवां अधिवेशन कब हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पटना में, पटना में बांकीपुर। अगर आपका ऑप्शन में बांकीपुर है तो बांकीपुर मारा कीजिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 में किसे फांसी की सजा हुई थी? बताइए। तो इनमें फांसी का सजा हुआ था खुदीराम बोस को। ठीक है, इसमें प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस थे, जो कि प्रफुल्ल चाकी खुद को गोली मार लिए थे। ठीक है, शॉर्ट डेड, खुद को अपने सर में गोली लाकर मार लिए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंपारण में कृषि की स्थिति के जांच के लिए नियुक्त जांच समिति के अध्यक्ष थे? बताइए। तो इसके अध्यक्ष थे option C F G Sly. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, बिहार आने वाले निम्नलिखित चर्चित विदेशी यात्रियों में सबसे पहला यात्री कौन था? बताइए सबसे पहले बिहार कौन आया था? तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मेगास्थनीज, जो कि चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आए थे, ठीक है। और ये सेल्यूकस, सेल्यूकस निकेटर, ठीक है, सेल्यूकस निकेटर के एम्बेसडर थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चौबीसवें तीर्थंकर महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? बताइए इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कुंडग्राम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अशोक के स्तंभ लेखों में निम्न में से कौन सा बिहार में स्थित नहीं है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टोपरा, और सभी जो है वो बिहार में ही स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कनिष्क ने पाटलिपुत्र के किस बौद्ध विद्वान को अपने दरबार में आश्रय दिया था? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अश्वघोष। चलिए आगे देखते हैं। तृतीय बौद्ध संगति की अध्यक्षता किसने की थी? हम लोग नेक्स्ट प्रीवियस PRACTICE SET में देखे थे कि तृतीय बौद्ध संगति कहाँ हुई थी, तो अब हम लोग देख रहे हैं कि तृतीय बौद्ध संगति की अध्यक्षता किसने की थी। तो बताइए किसने की थी? तो तृतीय बौद्ध संगति की थी मोगलीपुत्र तिस्स, ठीक है, मोगलीपुत्र तिस्स, ऑप्शन डी सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हरण्यक वंश के पश्चात मगध पर किस वंश का उदय हुआ? बताइए हरण्यक वंश के पश्चात किसका उदय हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए शिशु वंश, शिशुनाग वंश। चलिए इस तरह से हम लोग का PRACTICE SET 3 जो है वो समाप्त हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग PRACTICE SET 4 देखेंगे, ठीक है। अगर ये आपको वीडियो हेल्पफुल लग रहा हो, कंटेंट आपको पसंद आ रहा हो, तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, और अपने सुझाव कमेंट में ज़रूर दें। धन्यवाद।